रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो गया होगा। चलिए अब आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे अपडेट हो चुका है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा 25206। तो इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे इस अपडेट के अंदर क्या क्या नया फीचर आया है, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, ये सब देखेंगे। इस अपडेट के अंदर आपको एक नया फीचर दिख जाएगा, S M B authorization rate limited behaviour change हो गया है, यानी इसका लिमिट बढ़ा दिया है। इस अपडेट के अंदर इसका लिमिटेड बढ़ा दिया है। वैसे बाय डिफॉल्ट अभी टू थाउजेंड एम एस यानी टू सेकेंड ही सेट होगा। यदि आप उसको चेंज करना चाहते तो आप चेंज भी कर सकते हैं, क्योंकि अभी इसका लिमिट बढ़ा दिया है। तो ये नया फीचर यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे सभी के लिए open with डायलॉग बॉक्स यहाँ पे दे दिया है, यानी रोल आउट कर दिया है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा open with. जिन लोगों को पहले वाले अपडेट के अंदर नहीं मिला था उन लोगों को भी यहाँ पे open with वाला ऑप्शन यहाँ पे मिलना शुरू हो गया होगा, क्योंकि इस अपडेट के अंदर सभी के लिए रोल आउट कर दिया तो आपके केस में भी ये वाला ऑप्शन दिख जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको एक नया फीचर दिख जाएगा। यदि आपका monitor 120 plus H Z monitor होगा तो उस केस में यहाँ पे आपको सेव पावर वाला ऑप्शन दिख जाएगा, यानी आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे dynamic refresh rate दिखेगा, उसके ऊपर आप सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक वो चेंज होता रहेगा। तो ये नया फीचर यहाँ पे ऐड किया है। यदि नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जीपीयू यानी ग्राफिक का ड्राइवर आपको अपडेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही यहाँ पे आपको दिखना शुरू हो जाएगा। इसके बाद यदि आप इस तरह से फाइल explorer open करते तो यहाँ पे रिसेंट फाइल यहाँ पे खुला होता है। यहाँ पे अब आपको क्लाउड का फाइल जो होता है उसका डिटेल भी यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा। तो ये चीज यहाँ पे ऐड किया है। इसके बाद explorer डॉट ई एक्स ई के अंदर यहाँ पे हाई हीटिंग का इशू था, यहाँ पे कुछ इशू आ रहा था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद यदि आप यहाँ पे सेटिंग में कोई चीज सर्च करते थे तो कुछ कुछ लोगों के केस में क्या होता था, जैसे ही सर्च करता था ये विंडो क्रैश हो जाता था, तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद यहाँ पे रीसेट पीसी के अंदर भी कुछ इशू था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद यहाँ पे विजेट के अंदर भी कुछ अपडेट किया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो विजेट के अंदर भी आपको कुछ कुछ अपडेट यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके अलावा भी बहुत सारा अपडेट हुआ है, तो आपको क्या करना है, जरूर आपको इस अपडेट को ट्राई कर लेना है। जरूर आप इस अपडेट को अपडेट कर लीजिएगा, पहले के मुकाबला अच्छा ही रिस्पॉन्स मिलेगा, तो जरूर आप इस अपडेट को ट्राई कीजिएगा। और प्लीज गाइस channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.